अस्सलाम वालेकुम गाइस, तो कैसे हैं आप सब लोग। आज हम लोग रिव्यू करने वाले हैं Saeed Ghani की दो न्यूली लॉन्च products का, जिसमें से एक उनकी टिंटेड सन ब्लॉक है और दूसरी है रेटिनॉल नाइट क्रीम। तो बिना टाइम को वेस्ट किए हम जल्दी से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले अगर आप लोगों को ये नहीं पता कि टिंटेड सनस्क्रीन होती क्या है, तो मैं आपको सबसे पहले ये बताती हूँ कि जो टिंटेड सनस्क्रीन है ना, वो जो है वो एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम प्रोवाइड करती है आपकी स्किन को, और इसके साथ साथ ये जो है मिनरल बेस्ड होती है, ठीक है, लाइट होती है और इसके साथ साथ ये जो है शीयर सा टिंट प्रोवाइड करती है आपकी स्किन को, हल्की सी पिगमेंटेशन प्रोवाइड करती है और आपकी स्किन टोन के साथ जो है वो मैच कर जाती है ईज़िली। तो यहाँ पर जो है ये मेरे पास Saeed Ghani की जो है वो टिंटेड सन ब्लॉक है। ये इसकी पैकेजिंग है, कार्डबोर्ड पैकेजिंग के अंदर है ये। आ, सामने से पैकेजिंग काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। एस पी एफ़ जो है वो सिक्सटी है इसके अंदर, और इसकी जो बैक साइड है उसके ऊपर जो है वो सारा आ, कुछ लिखा हुआ है कि किस तरीके से ये प्रिवेंट करती है, कौन कौन सी चीज़ें हैं जिनसे ये टिंटेड सन ब्लॉक जो है वो प्रिवेंट करती है आपकी स्किन को। तो इसके बाद हम जो है वो इस कार्डबोर्ड बॉक्स को ओपन कर लेते हैं और इसके अंदर से एक बहुत छोटी सी ट्यूब निकलती है। ये जो ट्यूब है ये सेवन हंड्रेड की है। तो अब मैं इसको खोल कर आपको दिखाती हूँ। पैकेजिंग भी इसकी बिल्कुल वैसी है जो कार्डबोर्ड बॉक्स पे जो जो चीज़ें लिखी हुई थी वो ही इसके अंदर है। और हाँ, इसमें जो प्लस पॉइंट है इस टिंटेड सन ब्लॉक का वो ये है कि ये नाइनसियामाइड टिंटेड क्रीम है इसके अंदर जो है। तो अब मैं खोल कर इसको दिखाती हूँ, मैं आपको इसकी कवरेज भी दिखाती हूँ, हाथ पर करके आप लोगों को लगा के दिखाती हूँ कि कितनी ज़्यादा कवरेज ये प्रोवाइड करती है। तो जो सन ब्लॉक्स होती हैं डिफरेंट ब्रांड्स की जितनी भी सन ब्लॉक्स होती हैं वो डिफरेंट स्किन टोन्स के लिए होती हैं और डिफरेंट जो लोग हैं उनको, कुछ लोगों को सूट नहीं करती, कुछ लोगों को सूट कर जाती हैं। जैसे कि मैंने जो है वो अभी रिसेंटली ओलिम की सन ब्लॉक का रिव्यू दिया था, तो काफ़ी लोग कह रहे थे कि ये जो है वो वाइट कास्ट छोड़ रही है, बहुत पसीना आ रहा है, बहुत ऑयल आ रहा है। तो मैंने उसको जो है वो काफ़ी देर यूज़ करके आप लोगों के साथ रिव्यू शेयर किया था। उसके बाद मैं अभी भी यूज़ कर रही हूँ, तो मुझे तो ऐसा कोई भी कुछ भी एक्सपीरियंस करने को नहीं मिला। लेकिन अगर आप फिर को फिर भी इस तरह की चीज़ें एक्सपीरियंस करने को मिलती हैं तो अगर आपका दिल नहीं करता तो बेशक यूज़ मत करें। तो हर स्किन टोन के लिहाज से डिफरेंट होती हैं चीज़ें। तो यहाँ पे ये देखें, मैंने आपको ये वाली टिंटेड सन ब्लॉक ब्लेंड करके दिखा दिया। हाथ पे इतनी ज़्यादा जो है वो विजिबल डिफरेंस नहीं नज़र आ रहा, लेकिन जब आप स्किन पे लगाते हैं तो एक बीबी क्रीम जैसा इफ़ेक्ट ये आपकी स्किन को देती है, बिल्कुल बेबी इफ़ेक्ट देती है स्किन को, बहुत नेचुरल। और उसके बाद जो है वो बहुत लाइट, बहुत लाइट फील हो रहा होता है, आपको लग ही नहीं रहा होता कि आपने कुछ स्किन के ऊपर अप्लाई किया है, कुछ हैवी है या कुछ इस तरह का।
बहुत बहुत ज़्यादा लाइट वेट फील होती है ये। और इसके बाद ये लोग कहते हैं कि ये जो है वो वाटर रेजिस्टेंट है, but I don't think so ये वाटर रेजिस्टेंट है। तो अब इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि क्या ये सन ब्लॉक जो है वो इफ़ेक्टिव है या फिर नहीं। तो मेरी तरफ से हंड्रेड परसेंट इफ़ेक्टिव है और हंड्रेड परसेंट जो है ये मैं आप लोगों को रेकमेंड करती हूँ। अगर आप लोगों को अच्छा लग रहा है तो आप ज़रूर ख़रीदें। आपके सामने Honest Review पेश किया जाता है, अगर आपको वो चीज़ अच्छी लग रही होती है तो आप ले लें। अगर आप डेली बेसिस पे बाहर जाते हैं, कोई जॉब वगैरह करते हैं, तो उस लिहाज से ये सन ब्लॉक बिल्कुल सही है। पहले सन ब्लॉक लगाओ फिर बीबी क्रीम लगाओ, इतना ताम झाम करने की ज़रूरत नहीं होती। बस एक हल्की सी आपने टिंटेड सन ब्लॉक उठाई और यूज़ कर ली। बस एक चीज़ जो मुझे लगी है वो इस सन ब्लॉक की वो ये है कि शायद ये थोड़ी सी एक्सपेंसिव है, क्योंकि सेवन हंड्रेड की इतनी छोटी सी ट्यूब है ये। तो वैसे इफ़ेक्टिव है, बहुत अच्छी है, हंड्रेड परसेंट रिकमेंडेड है मेरी तरफ से। तो अब हम चलते हैं इनकी रेटिनॉल क्रीम की तरफ। ये रेटिनॉल नाइट क्रीम है इन लोगों की। इसकी जो है वो बॉक्स मेरे से जो है वो गुम गया था, तो बस इसी तरह अभी थी मेरे पास। तो बिल्कुल ग्लास की बोतल है ये, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट सी फील होती है। यहाँ पर इतना विजिबली दिखाई नहीं दे रहा कि इसको मैंने कितना यूज़ किया है, वैसे काफ़ी हद तक यूज़ हो चुकी है ये क्रीम। तो ये जो क्रीम है ना, ये काफ़ी चिपचिपी है और काफ़ी ज़्यादा ऑयली क्रीम है ये। लगाते साथ ही आपको एक अजीब सा ऑयल फील होना शुरू हो जाता है अपनी स्किन के ऊपर और चिपचिपी फील होने लग जाती है स्किन। और जो ऑयली स्किन वाले हैं उनके लिए तो काफ़ी ज़्यादा एक बड़ा टास्क है इस क्रीम को अप्लाई करना। मैं आप लोगों को अप्लाई करके दिखा देती हूँ। हो सकता है आपको स्क्रीन पे नज़र आए कि कितनी ज़्यादा जो है वो ऑयली क्रीम है। जब मैं इसको अप्लाई कर रही थी तो लिटरली ऐसा लग रहा था कि कोई फेस ऑयल या कुछ मॉइस्चराइज़र अप्लाई कर रही हूँ निविया वगैरह का। बहुत क्रीमी, एक टेक्सचर भी बहुत क्रीमी है, ऊपर से ऑयली बहुत है ये क्रीम। ऑयली स्किन वालों के लिए तो बिग बिग नो है ये cream oily to combination skin के लिए। लेकिन अगर आप लोगों की स्किन ड्राई है तो हो सकता है आप लोगों के लिए ये क्रीम सेट बैठे, लेकिन जो ऑयली स्किन वाले हैं वो तो उसको बिल्कुल भी यूज़ ना करें। और गर्मियों के लिहाज से तो मेरे ख्याल से ये ड्राई स्किन वालों के लिए भी ठीक नहीं है ये क्रीम, क्योंकि ये बहुत चिपचिपाहट फील होना शुरू कर देती है आपकी स्किन पे। इनकी बीबी क्रीम वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, लेकिन रेटिनॉल क्रीम मुझे कुछ ज़्यादा अच्छी नहीं लगी, बल्कि बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी अगर मैं सच कहूँ तो। बीबी क्रीम इज़ गुड, अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं तो बीबी क्रीम को परचेज़ कर लें, मेरी तरफ से रिकमेंडेड है। लेकिन ये रेटिनॉल क्रीम मेरी तरफ से बिल्कुल भी रिकमेंडेड नहीं है। लेकिन फिर भी अगर आप ख़रीदना चाहें तो कुछ और रिसर्च करके ख़रीद लें।
अगर आपकी स्किन ड्राई है तो ऑयली स्किन वाले ये गलती बिल्कुल भी ना करें। तो ये था मेरा आज का Honest Review. होपफुली आप लोगों को पसंद आया होगा। मेरे जितने भी रिव्यूज़ होते हैं वो ऑनेस्ट होते हैं, तो आप लोग ध्यान से सुना करें। कुछ चीज़ें मैं आप लोगों को कमेंट्स में भी बताती हूँ, तो उन कमेंट्स को भी अच्छे तरीके से पढ़ लिया करें। सो दैट्स ऑल, आज की वीडियो हमारी एंड हुई। तो अब जल्द मिलेंगे किसी और दिन किसी और वीडियो के साथ। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को भी लाइक कर दें। अल्लाह हाफिज़।